Hello guys, welcome back to the top most solution. So फिर से आ गए हम आपके लिए एक सोल्यूशन लेके। सो, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। सो, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने टीवी को बाय डिफ़ॉल्ट H D M I पे पावर ऑन कर सकते हो, यानी कि जब भी आपका बॉक्स जो है वो कनेक्टेड होता है टीवी के साथ में और जब भी आप पावर ऑन करते हो, अगर आपका टीवी जो है होम स्क्रीन पे चला जाता है इंस्टेड ऑफ सेटअप बॉक्स, तो वो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स जो है H D M I पे सेट कर सकते हो अपने टीवी का। सो, देखिए अभी मैंने जो है पावर ऑफ कर दिया टीवी को, अभी मैं ऑन कर लेता हूँ। तो बॉक्स और टीवी मैंने दोनों एक साथ में ऑन करा है, ओके, और ऑफ भी मैंने एक साथ में ही करा था। सो, अभी मैं क्या है देखिए टीवी को स्टैंड बाय से बाहर ले आता हूँ, ठीक है। सो, अभी जो है आपका टीवी जो है वो पावर ऑन हो रहा है। अभी क्या होगा, आपका टीवी जो है, आप इससे पहले set top box पे वीडियोस देख रहे थे, ओके, इससे पहले आप set top box पे अपना H D M I लगा के वीडियो देख रहे थे, बट जब भी आप पावर ऑफ करते हो तो आपका जो टीवी है होम स्क्रीन पे चला जाता है जब आप फिर से ऑन करते हो। एंड इसी का सोल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये देखिए आपका टीवी जो है वो हो चुका है ऑन, आपका बॉक्स भी कनेक्टेड है H D M I के साथ में, बॉक्स भी ऑन है, बट आपका टीवी जो है होम स्क्रीन पे गया है। तो होम स्क्रीन की बजाय आप चाहते हो कि आपका टीवी जो है सेटअप बॉक्स के साथ जो कनेक्टेड है, यानी H D M I input में आपका टीवी ऑन हो, सो उसके लिए मैं आपको बताने वाला हूँ आपको क्या करना है। सपोज़ करो मैं फिर से जो है आपका टीवी जो है मैं सेट कर देता हूँ सेटअप बॉक्स पे, तो अभी आपका ऑडियो वीडियो चल रहा है, सेटअप बॉक्स का ऑडियो वीडियो आपको आ रहा है, ठीक है। आपको क्या करना है, आप होम की प्रेस करना है, सबसे पहले होम स्क्रीन पे चले जाना है। उसके बाद में आपको अपने सेटिंग्स में जाना है, सेटिंग्स पे आपको ओके करना है। उसके बाद में आपको नीचे देख सकते हो एडिशनल सेटिंग्स, इस पे आपको ओके करना है। एडिशनल सेटिंग्स में आने के बाद में आपको नीचे आ जाना है, आपको डिवाइस प्रेफरेंस पे ओके करना है। डिवाइस प्रेफरेंस पे ओके करने के बाद में आप यहाँ पे देख सकते हो आपको एक ऑप्शन मिलता है इनपुट्स का, इस पे ओके करना है। अब आपको आ जाना है बिल्कुल नीचे, इसमें आप देख सकते हो आपको बिल्कुल नीचे एक ऑप्शन दिया हुआ है stay on the previous source, यानी जो भी स्क्रीन पे आपने टीवी को पावर ऑफ करा था उसी स्क्रीन पे जो है आपका टीवी पावर ऑन होएगा। अगर आपने H D M I input पे ऑफ करा है तो H D M I input पे ही आपका टीवी जो है ऑन होएगा। अगर आपने होम स्क्रीन पे ऑफ करा है तो होम स्क्रीन पे आएगा। अभी देखिए मैंने जो है उसको ऑन कर लिया है एंड सेटअप बॉक्स पे मैंने इनपुट को सेट किया है। सो अभी मैं सेटअप बॉक्स पे ही टीवी को बंद करूँगा, ठीक है। मैंने पावर ऑफ कर दिया है यहाँ पे। अभी मैं सेटअप बॉक्स पे ही टीवी को ऑन करूँगा, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे पावर ऑन कर लिया है टीवी को और बॉक्स को, दोनों को एक साथ में। अब देखते हैं जो आपका टीवी है वो कौन सी स्क्रीन पे जाता है, होम स्क्रीन पे जाता है या फिर H D M I input screen पे जाता है।
ये देखिए मेरा बॉक्स ऑन है, ठीक है, और टीवी भी मेरा यहाँ पे ऑन हो चुका है। और ये जो है H D M I input पे आपका टीवी जो है ऑन हुआ है। सो अब आपका टीवी जो है होम स्क्रीन पे नहीं जाएगा, हर बार H D M I input पे ही आएगा। ओके गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.